नमस्कार दोस्तों, I hope आपकी तैयारी काफ़ी बेहतर चल रही होगी। तो आपके तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए आज के वीडियो में हम लोग करेंगे UPSSSC PET exam के लिए GS Practice set. तो चलिए दोस्तों, आज के सबसे पहले क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, राज्यसभा किसके द्वारा भंग की जा सकती है? ऑप्शन ए देखिएगा राष्ट्रपति के द्वारा, बी है प्रधानमंत्री द्वारा, सी है मंत्रिपरिषद द्वारा और डी है उपरोक्त में से किसी के द्वारा नहीं। तो क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी उपरोक्त में से किसी के द्वारा नहीं, क्योंकि राज्यसभा क्या है, एक अस्थायी सदन है। राज्यसभा क्या है, एक अस्थायी सदन है, इसका विघटन नहीं होता है। और राज्यसभा के सदस्यों का जो कार्यकाल होता है तो छः वर्षों का होता है। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्षों तक होता है। और उपराष्ट्रपति राज्यसभा का क्या होते हैं, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होते हैं। देखिए एक क्वेश्चन से कितने क्वेश्चन निकल कर आ रहे हैं, तो ध्यान देंगे इस, इस तरह के क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर टू है आपका, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा भिन्न वर्ग में आता है? भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा भिन्न वर्ग में आता है? ऑप्शन ए देखेंगे अनुच्छेद चौदह, ऑप्शन बी है अनुच्छेद पंद्रह, सी है अनुच्छेद सोलह और डी है अनुच्छेद उन्नीस। तो question number one, question number two का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी अनुच्छेद उन्नीस, क्योंकि देखिएगा अनुच्छेद चौदह से लेकर के अठारह तक, अनुच्छेद चौदह से लेकर के अनुच्छेद अठारह तक क्या है, तो समता का अधिकार है, समता या समानता का अधिकार है। और अनुच्छेद उन्नीस से लेकर के बाईस तक क्या है, उन्नीस से लेकर के बाईस तक स्वतंत्रता का अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार है। इसीलिए अनुच्छेद चौदह से लेकर के अठारह, चौदह पंद्रह सोलह क्या है, चौदह पंद्रह सोलह अनुच्छेद यानी समानता के अंतर्गत आएंगे, लेकिन अनुच्छेद उन्नीस स्वतंत्रता के अंतर्गत आएगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर थ्री, चंद्रगुप्त मौर्य के बाद मौर्य वंश का उत्तराधिकारी कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य के बाद मौर्य वंश का उत्तराधिकारी कौन था? ऑप्शन ए देखिएगा बिंदुसार, बी है अशोक, सी है दशरथ और डी है बृहद्रथ। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी चंद्रगुप्त मौर्य के बाद उसका पुत्र उसका पुत्र बिंदुसार क्या बना था, मौर्य वंश का उत्तराधिकारी बना था। और इसका पुत्र कौन है, तो बिंदुसार का पुत्र है अशोक। और बिंदुसार के विषय में थोड़ा सा जानकारी बताएंगे आपको। बिंदुसार के दरबार में कौन आया था, तो डायमेकस आया था, डायमेकस आया था। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पे, question number four. Question number four है दोस्तों, अशोक के दरबार में महेश दास किसका उपनाम था? अशोक के दरबार में महेश दास किसका उपनाम था? ऑप्शन ए देखेंगे अबुल फजल, बी है फैजी, सी है बीरबल, डी है टोडरमल। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी बीरबल का क्या नाम था, तो महेश दास नाम था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से किसे, निम्न में से किसे भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? ऑप्शन ए देखिएगा सूरत को, बी है कोलकाता को, सी है अहमदाबाद को और डी है तमिलनाडु को। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी अहमदाबाद को क्या कहा जाता है? भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। और अहमदाबाद है कहाँ पे? तो गुजरात के साबरमती के साबरमती साबरमती नदी के तट पर है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, विश्व का सबसे बड़ा नदी नदी द्वीप माजुली किस नदी पर स्थित है? विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन ए देखेंगे दोस्तों गंगा, बी है ब्रह्मपुत्र, सी है सिंधु और डी है गोदावरी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी ब्रह्मपुत्र नदी पर। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है? निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है? ऑप्शन ए देखेंगे पाकिस्तान, बी है बांग्लादेश, सी है भूटान और डी है श्रीलंका। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी श्रीलंका की जो सीमा है वो भारत से नहीं लगती है। बाकी पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, इन सब का और चीन, इस सब का सीमा लगता है भारत से। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट, भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? ऑप्शन ए देखिएगा दस वर्ष, बी है तीन वर्ष, सी है पाँच वर्ष और डी है चार वर्ष। तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी भारत में राष्ट्रपति का जो कार्यकाल होता है वह पाँच वर्षों का होता है। मैं आशा करता हूं कि क्वेश्चन आपको अच्छे लग रहे होंगे, क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे, क्वेश्चन आप आसानी से कर ले रहे होंगे, तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा, भारतीय संविधान में समस्त कार्यपालिका शक्ति निहित है। भारतीय संविधान में समस्त कार्यपालिका शक्ति निहित है। ऑप्शन ए देखिएगा प्रधानमंत्री में, बी है मंत्रिपरिषद में, सी है राष्ट्रपति में और डी है संसद में। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी भारत संविधान में, भारतीय संविधान में समस्त कार्यपालिका शक्ति जो है किसमें निहित है? राष्ट्रपति में निहित है। और अनुच्छेद पंद्रह में कहा गया है, अनुच्छेद माफ करिएगा अनुच्छेद बावन यानी अनुच्छेद बावन में कहा गया है कि भारत के लिए क्या होगा, एक राष्ट्रपति होगा। और अनुच्छेद तिरपन के अनुसार, अनुच्छेद तिरपन के अनुसार संविधान के समस्त कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में क्या होगी, निहित होगी। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर दस, भारत सरकार द्वारा धन विधेयक सदन में पेश किया जाता है। ऑप्शन ए देखेंगे राज्यसभा में, बी है विधानसभा में, सी है विधान परिषद में और डी है लोकसभा में। तो क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी जो धन विधेयक होता है, जो धन विधेयक होता है वह सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में ही पेश किया जाता है। याद रखेंगे, मजेदार क्वेश्चन है।
आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह, घर का पर्यायवाची शब्द है। घर का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन ए देखिएगा बिहार, बी है इला, सी है आश्रम और डी है गेह। तो क्वेश्चन नंबर अलेवन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी घर का पर्यायवाची शब्द होता है गेह होता है। हिंदी से क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिएगा, ये भी हिंदी से है। सूक्ष्म शब्द का विलोम है। सूक्ष्म शब्द का विलोम है। ऑप्शन ए देखिएगा स्थूल, बी है बारीक, सी है क्षीण और डी है पतला। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी स्थूल। आगे देखेंगे question number thirteen, project project tiger की शुरुआत कब हुई? प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई? ऑप्शन ए देखिएगा उन्नीस सौ बहत्तर में, बी है उन्नीस सौ बयासी में, सी है उन्नीस सौ तिहत्तर में और डी है उन्नीस सौ बानवे में। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, जो प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ तिहत्तर में। यह पर्यावरण और पारिस्थितिकी से संबंधित क्वेश्चन है, इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी से क्वेश्चन है। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह, खुर्रम निम्नलिखित में से किसका उपनाम था? खुर्रम निम्नलिखित में से किसका उपनाम था? थोड़ा सा आपके एग्जाम में समय बहुत कम बचे हुए हैं, थोड़ा सा हम लोग फास्टली क्वेश्चन को करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को हम लोग कवर कर पाएँ। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिएगा, खुर्रम निम्नलिखित में से किसका उपनाम था? ऑप्शन ए देखिएगा जहांगीर का, बी है शाहजहां का, सी है मिर्जा हकीम का और डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number option number B, यानी शाहजहां का क्या नाम था? खुर्रम नाम था, पूछा जाता है। और शाहजहां ने शाहजहां ने ही क्या किया था? तो अपने बेगम मुमताज महल के लिए आगरा में क्या किया था? ताजमहल का निर्माण करवाया था मुमताज महल की स्मृति में। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे, तुगलक सुल्तानों में कौन एक कल्याणकारी सुल्तान कहलाता है? Very very most important question है। ऑप्शन ए देखिएगा गियासुद्दीन तुगलक, बी है मोहम्मद बिन तुगलक, सी है फिरोज शाह तुगलक और डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी फिरोज शाह तुगलक। और याद रखिएगा फिरोज शाह तुगलक से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक ने क्या किया था? लोगों के लिए नहर निर्माण का कार्य किया था, लोगों को रोजगार दिलवाया था, एक दासों के लिए एक अलग विभाग की स्थापना की थी जिसे दीवान ए बंदगान कहा जाता है, एक खैराती अस्पताल का निर्माण करवाया था जिससे लोगों को, असहाय और गरीब लोगों को निःशुल्क इलाज होता था। तो इन्होंने फिरोज शाह तुगलक ने लोगों के लिए काफ़ी सारा महत्वपूर्ण काम किए थे। तो कैसा लगा आज का क्वेश्चन हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि आपके एक कमेंट से हमें काफ़ी सारा मोटिवेशन मिलता है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलिएगा। अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह से मज़ेदार क्वेश्चन हम आपके बीच लाते रहेंगे। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।